हेलो बच्चों, आप सब कैसे हो? मैं हूँ Shaily Sharma, आपकी टीचर और आपकी सबसे अच्छी दोस्त। क्या आप जानते हो आज हम कौन सी कहानी सुनेंगे? तो बच्चों, आज की कहानी का नाम है बेवक्त का राग। बच्चों, बेवक्त का राग मतलब बिना समय देखे कुछ भी कभी भी करना। तो बच्चों, आज की हमारी कहानी भी कुछ इसी तरह की है। आज की कहानी है एक गधे और एक गीदड़ की। एक समय की बात है, एक धोबी के पास एक गधा था। वह दिन भर उसे खूब काम लेता था और शाम को उसे खुला छोड़ देता था, जिससे कि वह गधा खेतों में जाकर हरी हरी घास खाकर अपना पेट भर लेता था। वह गधा शाम के समय आज़ादी से खाता पीता और घूमता था, परंतु वह अकेला ही था और उसका कोई संगी साथी नहीं था। कभी-कभी उसके मन से आवाज़ उठती थी कि काश मेरा भी कोई दोस्त होता। तभी अचानक जंगल से एक गीदड़ निकलकर खेतों की ओर चला आया। उसने गधे को घास चरते हुए देखा तो बहुत खुश हुआ, क्योंकि वह भी अकेले ही घूमता रहता था और वह भी चाहता था कि उसका भी कोई दोस्त हो। तो गीदड़ ने आगे बढ़कर गधे से कहा कि राम राम भैया, और बोला, मुझसे दोस्ती करोगे? तो गधे को गीदड़ की बात सुनकर हंसी आ गई और फिर उन दोनों में दोस्ती हो गई। बच्चों, आपके भी बहुत से दोस्त होंगे ना, और आपको भी अपने दोस्तों के साथ रहने में मज़ा आता होगा। ऐसे ही अब वो दोनों, गधा और गीदड़, रोज़ मिलने लगे और उन दोनों में एकदम पक्की दोस्ती हो गई। एक दिन गीदड़ ने गधे से कहा कि क्या तुम रोज़ रोज़ घास खाते रहते हो, चलो आज मैं तुम्हें कुछ अच्छा खाना खिलाऊं। ऐसा सुनकर गधा बहुत खुश हुआ। कभी वह खुशी के मारे झूमता तो कभी नाचता, कभी गाने गाने लगता। ऐसा ही करते करते वे दोनों खरबूजे के खेत में पहुंच गए और खेत में जाकर दोनों ने खूब मज़े से खरबूज खाए। परंतु गधा अपनी हरकतों से बाज नहीं आया। वह तो खुशी के कारण अपना नाच गान करता ही रहा और ढैंचू ढैंचू की आवाज़ें भी निकालता रहा। तब गीदड़ ने परेशान होकर कहा कि देखो भाई, यदि तुम अपनी जिद पर अड़े रहोगे तो मैं खेत से बाहर जाकर खड़ा हो जाऊंगा। तुम्हारे इस गाने के लिए मैं अपनी जान खतरे में नहीं डाल सकता। और ऐसा कहकर गीदड़ खेत के बाहर जाकर खड़ा हो गया। परंतु गधा तो अपनी ही धुन में मस्त था, वह तो गाने गाता ही रहा।
और कुछ ही समय बाद खेत के मालिक की नींद खुल गई और उसने जैसे ही गधे को देखा तो उसने गधे पर डंडे बरसाना शुरू कर दिया और ये सब देखकर गीदड़ पहले ही भाग खड़ा हुआ। तो बच्चों, मोरल ऑफ द स्टोरी ये है कि हमें कोई भी काम बिना सोचे समझे नहीं करना चाहिए। हर काम को करने का एक निश्चित समय होता है। हमें बेवक्त का राग नहीं अलापना चाहिए, वरना हमारा हाल भी उस गधे जैसा ही हो जाएगा। तो आपको ये कहानी कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और इस कहानी के बारे में अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर बताना। और हाँ, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। Okay, bye bye, take care.